नमस्कार, Livecities में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। बिहार बोर्ड मैट्रिक की परीक्षा शुरू हो चुकी है। आज दूसरा दिन था और बता दें आपको कि एग्जाम जो है वो काफी टाइट तरीके से लिया जा रहा है। जी हाँ, जो भी छात्र 10 मिनट भी लेट पहुंच रहे हैं सेंटर पर तो उनके लिए मुश्किल खड़ी हो जा रही है, क्योंकि उन्हें एंट्री नहीं मिलने दिया जा रहा है। और बता दें आपको किसी को लेकर Aurangabad के अनुग्रह जो इंटर कॉलेज है वहां पर छात्रों ने जमकर बवाल मचाया है। जी हाँ, दरअसल जो छात्र हैं वो ट्रैफिक जाम में फंस गए थे, उन्हें 10 मिनट सेंटर पर पहुंचने में लेट हो गया था। उसके बाद क्या, वहां पर तैनात जो पुलिसकर्मी थे वो उन्हें एंट्री ही नहीं दे रहे थे। फिर छात्र जो है धीरे-धीरे बवाल मचाना शुरू किए और बाद में परिचय देने के बाद छात्रों को एंट्री दी गई। और आप तस्वीरों में भी साफ तौर से देख सकते हैं किस तरीके से इस इंटर कॉलेज के गेट पर जो छात्र हैं वो जमा हैं और बस अनुरोध करते हुए नजर आ रहे हैं कि किसी भी तरीके से उन्हें अंदर एंट्री दी जाए। और बता दें आपको कि मामला बिगड़ता हुआ नजर आया और यह स्थिति तब उत्पन्न हुई जब ट्रैफिक जाम में फंसने से कुछ परीक्षार्थी इस परीक्षा केंद्र पर महज 10 मिनट लेट से पहुंचे और 10 मिनट का यह लेट परीक्षार्थियों पर भारी पड़ने लगा। परीक्षा केंद्र के गेट पर तैनात पुलिसकर्मियों ने उन्हें अंदर जाने से रोक दिया। इसके बाद छात्र जो है वो हंगामा करने पर उतर आए और इसकी जानकारी जब परीक्षा केंद्र के केंद्राधीक्षक तक पहुंची तो केंद्राधीक्षक की सूझबूझ का परिचय दिया गया और उन्होंने परीक्षार्थी को परीक्षा में शामिल करने की अनुमति दी और फिर तब जाकर ये मामला जो है वो शांत हुआ। इस तरीके से बड़ा हंगामा होते होते सेंटर पर टल गया है। तो देखिए, जो भी अभ्यर्थी, जो भी छात्र अभी बिहार बोर्ड मैट्रिक की परीक्षा देने के लिए जा रहे हैं, उनके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि आप बिल्कुल भी समय से पहुंचे। अगर आपका टाइम एग्जाम शुरू होने का साढ़े नौ बजे है तो आप नौ बजे या उस टाइम से पहले ही वहां पर पहुंच जाए। जो एंट्री का समय है उससे पहले पहुंचने की कोशिश करें, क्योंकि अक्सर ये देखा जाता है कि रास्ते में जब भी आप आते हैं तो बहुत ट्रैफिक मिलती है या फिर अन्य तरीके की परेशानी आ जाती है। तो उनको ध्यान में रखते हुए छात्र जो है वो अपना सही समय जो है वो लेकर निकले, जिससे कि पर्याप्त समय पर वो सेंटर पर पहुंच सके। नहीं तो देखिए, Aurangabad की तस्वीर निकलकर सामने आई है जहां पर केंद्राधीक्षक की सूझबूझ के बाद, परिचय देने के बाद उन छात्रों को एंट्री मिल गई, लेकिन दूसरे सेंटर के जो केंद्राधीक्षक होंगे शायद वो ऐसा नहीं कर पाए और जो छात्र होंगे वो परीक्षा देने से वंचित रह सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए, जो भी छात्र अभी बिहार बोर्ड की एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं वो सतर्क रहें, अपने समय का ख्याल रखें जिससे कि वो सेंटर पर सही तरीके से पहुंच सके। क्योंकि देखिए इस बार एग्जाम जो है वो काफ़ी टाइट तरीके से लिया जा रहा है और हर तरफ सीसीटीवी कैमरेज लगाए गए हैं, सुरक्षा का काफ़ी ध्यान रखा गया और टाइम टेबल को लेकर भी खास तौर से दिशा निर्देश जो है वो दिया जा रहा है। तो इसी पर यह आपको बता दें कि जो भी छात्र जो एग्जाम देने पहुंच रहे हैं तो समय का पूरे तरीके से ख्याल रखें और सेंटर पर किसी भी तरीके से किसी भी स्थिति में लेट नहीं पहुंचे। तो फिलहाल इस वीडियो में आज बस इतना ही, बाकी की खबरों के लिए देखते रहे Livecities. धन्यवाद।